हिंदुस्तान के मौस्ट एलिजिबल बैचलर यानी सलमान खान जल्द ही शादी करने वाले हैं और किसी के पती बनने वाले हैं ये खबर सुनकर कितनी ही लड़कियों के दिल तूटने वाले हैं लेकिन दुखी होने की जरूरत नहीं है सलमान अपनी आने वाली फिल्म में शादी कर रहे हैं ना कि असल जिंदगी में सलमान की ये अगली फिल्म किसी और के साथ नहीं बलकि उस निर्देशक के साथ है जिसने सलमान को हीरो बनाया है हम बात कर रहे हैं मैंने प्यार किया बनाने वाले सूरज बढ़ जातिया की सूरज बढ़ जातिया जल्द ही इस फिल्म का ऐलान करने जा रहे हैं बॉलिवूड के गलियारों में चर्चा थी की सूरज बढ़ जातिया के बेटे अवनीश, बतोर, निर्देशक सलमान के साथ फिल्म करेंगे। लेकिन इस फिल्म को सूरज के बेटे नहीं बलकि वैख खुद बनाने जा रहे हैं। सूरज ने फिल्म के बारे में बात करते हुए बताया कि ये फिल्म सलमान खान के साथ बनने जा रही है और अभी इसकी पट कथा पर काम चल रहा है। खास बात ये है कि पूरी फिल्म में सलमान एक संसकारी पती के किरदार में नजर आएंगे। सलमान के अलावा बाकी कलाकारों का नाम फाइनल करना बाकी है और जल्द ही फिल्म का नाम और तारीक तै करेंगे सलमान के किरदार के बारे में बताते हुए निर्देशक सूरज बरजातिया कहते हैं अभी तक आपने परदे पर सलमान के कई रूप देखे हैं लेकिन अब जल्द ही सलमान एक अलग किरदार में नजर आएंगे फिल्म से जुड़े तक्तियों की घोशना जल्द की जाएगी इस बाद चीत के दोरान सूरज ने सलमान की जमकर तारीफ की उन्होंने कहा कि मैंने प्यार किया के सलमान में और प्रेम रत्न धनपायों के सलमान में मैंने कोई बदलाव नहीं देखा वे जैसे उस समय थे आज भी बिल्कुल वैसे ही हैं अब जब फिल्म की घोशना हो ही चुकी है तो भायजान के फैंस को उनकी इस फिल्म का इंतजार रहेगा और सल्मान को बिल्कुल अलक्योदार में देखने की उत्सुकता भी रहेगी